दोस्तों, हाल ही में ये खबर आई थी कि भारत यूरोपियन कंट्री को पेट्रोलियम सप्लाई करने वाला सबसे बड़ा सप्लायर बन गया है, जबकि सऊदी अरब दूसरे स्थान पर चला गया है। और शायद यही बात यूरोपियन देशों को खल रही है, क्योंकि यूरोपियन देश वैसे भी भारत की बढ़ती हुई इकोनॉमिक ग्रोथ से नाखुश हैं। उनकी ये नाराज़गी यूरोपियन यूनियन के फॉरेन मिनिस्टर के बयान से दिख रही है, जिसमें उन्होंने कहा है कि यूरोपियन कंट्री को भारत से पेट्रोलियम के प्रोडक्ट्स को खरीदना बंद करना चाहिए, क्योंकि इंडिया रसिया से कच्चा तेल को खरीद कर उसके उत्पाद को यूरोप में बेचता है। उनके इस बयान को ग्लोबल मीडिया ने अपने अपने तरीके से हेडलाइंस दी हुई है, क्योंकि ये बयान यूरोपियन यूनियन के विदेश मंत्री ने दी है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि भारत बड़ी मात्रा में रूस से कच्चा तेल खरीद रहा है, जिसके बाद उस कच्चे तेल को रिफाइन करके उसके उत्पाद जैसे पेट्रोल, डीजल, जेट फ्यूल आदि को इंडिया यूरोपियन देशों को बेच रहा है, जिस वजह से यूरोपियन देशों ने भारत पर ये आरोप लगाए हैं कि रूस से कच्चा तेल खरीदकर भारत आर्थिक रूप से रूस की मदद कर रहा है, क्योंकि यूरोपियन देश किसी भी कीमत पर नहीं चाहते कि रूस को आर्थिक मदद मिले, जिसके लिए उन्होंने रूस पर आर्थिक प्रतिबंध लगाया हुआ है। यूरोपियन लीडर्स ने कहा है कि भारत द्वारा रूस से तेल खरीदे जाने पर रूस को यूक्रेन से युद्ध लड़ने में आर्थिक मदद मिल रही है, जिस वजह से यूरोपियन देश इंडिया के पेट्रोलियम उत्पाद को बैन करने की मांग कर रहे हैं। पर रसिया ने कई बार खुद बयान जारी करके ये बताया है कि भारत को तेल बेचकर उसकी सेना को कोई भी मदद नहीं मिल रही है, क्योंकि भारत इंडियन करेंसी में तेल खरीद रहा है और इस करेंसी का यूज़ करके वो अपनी मिलिट्री के लिए इक्विपमेंट्स नहीं खरीद सकते। पर जब भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर से ये पूछा गया कि यूरोपियन कंट्री इंडियन प्रोडक्ट्स को बैन कर रहे हैं, तब उन्होंने इसके जवाब में कहा कि हम रसिया से तेल को खरीद कर सीधे तौर पर ऑयल को यूरोप में नहीं बेचते, उससे पहले इसे रिफाइनरी में एक लंबे प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, जिसके बाद इसे यूरोप में पहुंचाया जाता है, तब आप इसे रशियन ऑयल नहीं कह सकते। इसके अलावा एस जयशंकर ने European Union Council regulation eight three three two zero one four का हवाला दिया, जिसमें ये कहा गया है कि अगर रसिया का ऑयल किसी दूसरी कंट्री से होकर गुजरता है तो उसे आप रशियन ऑयल नहीं कह सकते। अगर इसके बावजूद यूरोपियन कंट्री भारतीय पेट्रोलियम प्रोडक्ट पर बैन लगाते हैं तब वो अपने ही द्वारा लिखे गए नियमों का उल्लंघन करेंगे। पर इसकी संभावना कम ही दिख रही है, क्योंकि इंडिया एक बहुत बड़ी मार्केट है जहां पर बहुत सारे यूरोपियन प्रोडक्ट्स बिकते हैं, जिस पर इंडिया भी बैन लगा सकता है, जिसके बाद बहुत सारी यूरोपियन कंपनियों को घाटा सहना पड़ सकता है।